मित्रों, योग के विविध आयामों में हठ योग का स्थान महत्वपूर्ण है। ऐसा कहा जाता है कि हठयोग और तंत्र विद्या का संबंध अधिक निकट का है, अर्थात तंत्र विद्या से हठ योग की उत्पत्ति मानी जाती है। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि भगवान शिव ही इन दोनों विद्याओं के प्रणेता हैं। हठयोग का अर्थ आज व्यावहारिक रूप में जबरदस्ती किया जाने वाला, अर्थात शरीर की शक्ति के विपरीत लगाकर किया जाने वाला योग के अर्थ में जानते हैं, किंतु यह उचित नहीं है। हठ शब्द का अर्थ शास्त्रों में प्रतीकात्मक रूप से लिया गया है। हठ योग की परिभाषा देते हुए योग के ग्रंथों में कहा गया है, हकारः कथितः सूर्य ठकार चंद्र उच्यते, सूर्य चंद्रम संयोगाद हठ योग निगद्यते। अर्थात हठ योग में हठ शब्द ह और ठ दो अक्षरों से मिलकर बना है। इनमें हकार का अर्थ सूर्य स्वर या पिंगला नाड़ी से है और ठकार का अर्थ चंद्र स्वर या इड़ा नाड़ी से लिया गया है। इन सूर्य और चंद्र स्वरों के मिलन को ही हठ योग कहा गया है, क्योंकि सूर्य और चंद्र के मिलन से वायु सुषुम्ना में चलने लगता है, जिससे मूलाधार में सोई हुई कुंडलिनी शक्ति जागृत होकर सुषुम्ना में प्रवेश कर ऊपर की ओर चलने लगती है तथा षटचक्रों का भेदन करती हुई ब्रह्मरंध्र में पहुंचकर ब्रह्मा के साथ एकत्व को प्राप्त होती है। यही आत्म और परमात्म तल का मिलन है। इस मिलन से साधक का अज्ञान नष्ट होकर ज्ञान का उदय होता है, दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति होती है। इसलिए इस मिलन की अवस्था को योग कहा गया है। यही हठ योग का वास्तविक अर्थ है। मित्रों, शरीर, मन एवं प्राण को वश में करना हठ योग का लक्ष्य है, क्योंकि शरीर और मन की साधना किए बिना आध्यात्मिक लाभ प्राप्त नहीं किया जा सकता। हठ योग में इस मिलन को प्राप्त करने के लिए षटकर्म, आसन, प्राणायाम, मुद्रा प्रत्याहार, नादानुसंधान आदि का वर्णन किया गया है। हठ प्रदीपिका में मुख्य रूप से चार अंगों का वर्णन किया गया है, जो इस प्रकार हैं: आसन, प्राणायाम, मुद्रा एवं नादानुसंधान। इसी प्रकार महर्षि घेरंड ने भी अपने योग ग्रंथ घेरंड संहिता में हठ योग के साधनों का वर्णन करते हुए कहा है, शोधन दृढ़ता चैव स्थैर्य धैर्य च लाघवम प्रत्यक्षं च निर्लिप्तं च घटस्य सप्त साधन। अर्थात योगाभ्यासी पुरुष को सात साधनों का अभ्यास करना चाहिए। प्रथम शरीर की शुद्धि, दूसरा शरीर को दृढ़ करना, तीसरा शरीर में स्थिरता लाना, चौथा धैर्य की प्राप्ति करना, पांचवा शरीर को हल्का करना, छठा प्रत्यक्ष करना, सातवां निर्लिप्तता। हठयोग प्रदीपिका में स्वात्माराम जी ने कहा है, केवल राजयोगाय हठ विद्योपदिश्यते।
अर्थात केवल राजयोग अर्थात समाधि की अवस्था प्राप्त करने की उद्देश्य से ही हठ योग विद्या का उपदेश किया जा रहा है। हठ योग प्रदीपिका के चतुर्थ उपदेश के 103वें में कहा गया है कि हठ और लय के संपूर्ण उपाय है, वे संपूर्ण मन की संपूर्ण वृत्तियों का निरोध रूप जो राजयोग है उसकी सिद्धि के लिए ही कहे गए हैं। इस प्रकार हठ योग को पूर्णता भी समाधि में ही है। समाधि की प्राप्ति के बिना हठ योग पूर्ण नहीं होता है। यह शरीर और मन को वश में करने की विद्या है जिससे आत्म साक्षात्कार हो सके। हठ योग का उत्पत्ति। मित्रों, ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव ने, जिन्हें आदिनाथ आदि योगी भी कहा गया है, भोले बाबा ने सर्वप्रथम माता पार्वती को हठ योग की शिक्षा दी। हठ योग एवं तंत्र संबंधी ग्रंथ शिव पार्वती संवाद के रूप में हैं। मित्रों, चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में तंत्र विद्या पूरे भारतवर्ष में परमोत्कर्ष पर थी, परंतु कुछ पाखंडी विजातीय तत्वों ने हठ योग एवं राजयोग के विषय में भ्रांति फैलाने की कोशिश की। इनका मत था कि हठ योग और राजयोग दो अलग अलग मार्ग हैं और इन दोनों के बीच में एक ऐसी चौड़ी खाई है जिसे पाटा नहीं जा सकता। इसके अतिरिक्त इन तत्वों ने वेश भूषा, बाह्य आडंबर आदि पर अधिकाधिक जोर देकर योग एवं उसके साधना के संबंध में विभिन्न भ्रामक धारणा फैलाने की कोशिश की और इसमें कुछ समय तक के लिए ही सही वे अंततः सफल भी रहे। किंतु भारतवर्ष इस अर्थ में सौभाग्यशाली रहा है कि जब जब भी विकृतियां पैदा हुई और अपनी चरम सीमा पर पहुंचती दिखाई दी, तब तब कोई न कोई महापुरुष उत्पन्न होते रहे, हमें निर्देश देते रहे और हमारा सही मार्गदर्शन करते रहे हैं। ऐसे ही महापुरुष श्री मत्स्येंद्रनाथ जी भी हुए, जिन्होंने तंत्र विद्या के माध्यम से ही सर्वप्रथम हठ योग की विद्या जन जन तक पहुंचाई। इनके पश्चात गोरखनाथ स्वात्माराम जी ने इन्हें आगे विस्तारित करने में संपूर्ण सहयोग प्रदान किया। स्वात्माराम जी के अनुसार श्री आदिनाथ यानी शिव जी ही हठयोग परंपरा के आदि आचार्य हैं।